भारतिय भोजन फसल और अनाच पर प्रमुक रूप से निर्भर है। बहुत ही आननदायक लगता है। यही कारण है आज मिडी यानि महराश्ट्र इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट इंस्टिटूट आपके लिए लाए है दाल मेल प्रोसेसिंग बिजनस पर एक विशिश डॉक्यमेंटरी। आईए देखते हैं कि इस व्यवसाय में हमें क्या मशीने चाहिए। आईए देखते हैं कि इस व्यवसाय में हमें क्या रॉव मिटेरियल चाहिए। प्रोसेस चना डाल बनाने के लिए आपको सबसे पहले बाजा से कच्चा चना डाल खरीदना होगा। और गोदाम में स्टोर करना होगा। जहां से यह उत्पादन की जरुवत की हिसाब से उतार रहा है और फिर एसकेलेटर की मदद से इसे प्लांट स्टोरेज टैंक में स्टोर किया जाता है। स्टोर करने के बाद कमवायर इस कच्चे चना डाल को वाइबरेटिंग स्क्रीन सेपरेटिंग मशीन में ले जाता है। उसके बाद डेस्टनर मशीन में कच्ची डाल से पत्थर के कणों को हटा दे फिर कच्ची डाल को आठ से दस घंटे के लिए टैंक में विगो दिया जाता है। उसके बाद एक ड्रायर की मदद से कच्ची डाल ड्राय की जाती है। इस प्रक्रिया से कच्छी दाल से हस्क आसानी से निकालने में मदद मिलती है उसके बाद रोल डिहस्क निकालने में मदद किया जाता है अब भूसी और अन्य अशुद्यो को क्लासिफायर सेपरेटर की मदद से अलग किया जाता है peeled husk, dyed leaf, sand particles and other light grain इस दाल से निकाल कर ठीक से साफ किया जाता है सफाई के बाद छिलके वाली कच्ची दाल को एक splitting machine की मदद से fill किया जाता है और यह machine कच्ची दाल को दो भागों में तोड़ देती है फिर pulse reading machine की मदद से अच्छी और टूटे हुई दाल को अलग किया जाता है जिसके बाद दाल के रंग के अनुसार रंग छटाई करने वाली machine दाल को छांट लेती है अब इन सौट किये गए दाल को रंग के अनुसार अलग अलग पैक किया जाता है और बाजार में बेचा जाता है इस तरह आप इस व्यवसाइक को शुरू कर सकते हैं और अधिक लाब कमा सकते हैं यदि आपको ये बिजनस शुरू करने के लिए किसी भी जानकारी की आवश्यक्ता है और यदि आप इस व्यवसाइक को स्थापित करने के लिए अधिक विवरण या कोई विशेशग्य, सलाह या कोई financial सहायता चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे दिये गए वेबसाइट पर विजित करें या नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं यदि आप इस तरह के और अधिक व्यवसाइक विचार चाहते हैं तो आप हमारे यूटूब चैनल मिडी उद्योग विश्व को सब्सक्राइब कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो को शेयर करें